Hello everyone, how are you? आज तो आपके लिए बहुत ही सुंदर खबर लेके मैं आया हूं और आप सुनकर बेहद खुश होंगे, क्योंकि जब मैं खुश हूं तो आप छात्र भी बहुत ज़्यादा खुश होंगे। जो बच्चे 12th class का एग्ज़ाम देने जा रहे थे 2021 में, जो 1 मई से होने वाला था, वो एग्ज़ाम पोस्टपोन कर दिया गया है। यानी ये एग्ज़ाम अब 1 मई से नहीं होगा। तो निश्चित रूप से आपके लिए खुशखबरी है, लेकिन ये मत मान लेना कि ये एग्ज़ाम कैंसिल हो गया है। कैंसिल नहीं हुआ है, ये एग्ज़ाम की डेट बढ़ा दी गई है और इसकी घोषणा 1 जून को होगी। और जब 1 जून को इसकी घोषणा होगी कि एग्ज़ाम कब होना है, तो कम से कम सरकार आपको 15 से 20 दिन का समय जरूर देगी। तो ये तो निश्चित है अब कि अब ये एग्ज़ाम 15 जून के बाद होगा। जब 15 जून के बाद होगा, 15 अप्रैल से 15 मई और 15 मई से 15 जून, राइट 2 महीने आपको और मिल गए हैं पढ़ाई के लिए। कुछ बच्चे बेहद दुखी थे कि कोरोना काल में पूरी क्लास हमें नहीं मिली है, आधी क्लास ऑनलाइन, आधी क्लास ऑफलाइन, ऑफलाइन जो क्लास मिली वो भी पूरी नहीं मिली। तो निश्चित रूप से बच्चों की तैयारी तो नहीं हो पाई है। जब तैयारी नहीं हो पाई है, जब ये चीज़ हम महसूस कर रहे हैं शिक्षक लोग कि बच्चों को पूरी पढ़ाई नहीं मिली है, तो वो सही एग्ज़ाम कैसे दे पाएंगे। तो मुझे बहुत खुशी है, साथ-साथ मेरे स्टूडेंट्स को भी बहुत खुशी होगी कि ये एग्ज़ाम कम से कम 2 महीने तो टल गया। लेकिन मैं विद्यार्थियों से निवेदन करूंगा कि ये पूरी तरह खुशखबरी में मत कन्वर्ट करिए, क्योंकि ये एग्ज़ाम कैंसिल नहीं हुआ है, आगे बढ़ाया गया है। तो अब आपको 2 महीने का समय है और इन 2 महीनों में आप निश्चित रूप से अगर अपनी स्ट्रैटेजी बनाएंगे, जो मैं आपको बनवाऊंगा, उस स्ट्रैटेजी के तो, अ, थ्रू आप अपने एग्ज़ाम की 2 महीने में बहुत अच्छी तैयारी कर सकते हैं और पहले से ज़्यादा अच्छे नंबर लेके आ सकते हो। तो ये नहीं है कि कोरोना काल है तो बैठ के घर पे सोना है, टीवी देखना है, मनोरंजन करना है। नहीं, अभी मनोरंजन आपको नहीं करना है, अब तो पढ़ाई और ज़्यादा बढ़ा देना है आपको।
मेरा सब्जेक्ट केमिस्ट्री है, मैं केमिस्ट्री आपको पढ़ाता हूं, तो मैं आपको समय समय पर वो स्ट्रेटजी बना के दूंगा आपको कि कौन सा टॉपिक अब आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और उसको आप कैसे रिवाइज करेंगे, कौन से टाइम पर न्यूमेरिकल करना है, कौन से टाइम पर इक्वेशंस याद करनी है, किस टाइम पर ऑर्गेनिक फॉर्मूले तैयार करने हैं, बायोकेमिस्ट्री कितना पढ़ना है। इन चारों केमिस्ट्री की स्ट्रेटजी बना के तैयारी करोगे तो आप बहुत अच्छे मार्क्स लेके आ सकते हो। तो मैं आपसे फिर निवेदन करूंगा कि सबसे पहली बात तो ये कि दो महीने के समय आपके पास है और इन दो महीनों में आपको आज से ही स्ट्रेटजी बनाना चालू कर दीजिए, दोबारा से रिवीजन करना चालू कर दीजिए सभी सब्जेक्ट का, जिससे आपके अच्छे मार्क आ सकें। और आपकी अभी जो धड़कन बढ़ी हुई थी कि एग्ज़ाम आ गया, एग्ज़ाम आ गया, इधर कोरोना लग गया बीच में, वो आपकी धड़कन कम हो जाएगी और आप अपनी स्पीड को पहले से थोड़ा कम करके धीरे धीरे अभी से पढ़ना चालू करोगे तो एग्ज़ाम आते आते आपको सब कुछ याद हो जाएगा और आप अच्छे से लिख पाएंगे। दूसरी बात, जो बच्चे कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं ट्वेल्थ के साथ, उन्हें तो बहुत ज़्यादा सोचना है कि उन्हें तो पढ़ना ही है। अगर एग्ज़ाम कैंसिल भी हो जाता तब भी आपको अपनी स्ट्रेटजी बना के रखना होती। जैसे टेंथ क्लास का एग्ज़ाम टोटल कैंसिल कर दिया गया है। <clears throat> अच्छी बात है, छोटे बच्चे होते हैं, अच्छे से नहीं पढ़ पाए कोरोना काल में, लेकिन अगर वो नहीं पढ़ेंगे तो आगे इलेवेंथ क्लास उनका डिस्टर्बेंस होगा। इसलिए उनके बारे में मैं बाद में बात करूंगा, लेकिन अभी जो ट्वेल्थ क्लास में जो बच्चे हैं उनका एग्जाम कैंसिल नहीं हुआ है, उनके दो महीने लगभग बढ़ गए हैं और भी बढ़ने के आसार हैं। तो आप दो महीने का समय का अपनी स्टडी स्ट्रेटजी तैयार कर लीजिए और उसी के अकॉर्डिंग पढ़ाई करो। अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कौन-कौन से टॉपिक आपको अब टू मंथ में कैसे-कैसे पढ़ना है, कितना-कितना पढ़ना है, कैसे आपके नंबर ज़्यादा आ सकते हैं। इंतजार करिएगा। So thank you very much. Next video will be continue.